हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान रुचि में बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारा बन रहा है सुबह सुबह पराठा। दोस्तों, आज हम आलू के पापड़ बनाने जा रहे हैं तो आलू के हमने पराठे भी बना लिए हैं। सुबह सुबह हमने आलू बॉईल किए थे पापड़ बनाने के लिए तो फिर उसी से हमने कुछ आलू निकाल लिए थे और उससे हमने बनाए हैं आलू के गर्मा गर्म पराठे और ये नाश्ता हमने बना कर रेडी कर दिया है सुबह सुबह। चाय और पराठा बन चुका है हमारा और अब हम बना रहे हैं आलू का भरता। आलू का भरता बनाएँगे तभी हम पापड़ बनाएँगे दोस्तों। आज बहुत सारा काम है। सुबह सुबह सात बजे से ही हम लग गए हैं पापड़ में अपने, क्योंकि हमने साढ़े छः बजे नाश्ता बनाकर रेडी कर दिया है और उसके बाद हम अब आलू को साफ़ करेंगे और इसका भरता बनाएँगे। भरता बनाने के बाद हमें पापड़ बनाने हैं, साफ़ सफाई करनी है, बहुत सारे काम करने हैं दोस्तों, बालों में मेहंदी भी लगानी है, सब कुछ हम करेंगे। आप सभी लोग हमारे वीडियो पर बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। आज बड़ी बिटिया भी हमारा काम करवा रही हैं क्योंकि वो समझ चुकी हैं कि होली का सीज़न आ गया है, होली का त्यौहार है, बहुत सारे काम हैं और अकेले मुझे करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी तो आज वो मेरी हेल्प करवा रही हैं। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि वो मेरे साथ थोड़ा सा मेरी हेल्प करवा रही हैं। तो ये भरता बनवाने में तो इन्होंने मेरी मदद की ही है और धूप में आज पापड़ भी बनवाए हैं दोस्तों। बहुत तेज़ धूप हो गई है। धूप की वजह से ही हम सुबह जल्दी लग गए थे कि धूप ना होने पाए, लेकिन धीरे धीरे करते करते भरता बनाते बनाते इतना टाइम हो गया है कि ये सुबह के नौ बज गए हैं और नौ बजे इतनी तेज़ धूप हो गई थी कि जिसका अंदाज़ा नहीं है, बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रहा है। छत पे बहुत तेज़ से धूप लग रही है। आज धूप बहुत तेज़ है भी। बिल्कुल अभी हमारे पापड़ बनने शुरू हुए हैं। अभी हम थोड़ी देर में ही बहुत ज़्यादा ऊब चुके हैं, मन नहीं हो रहा बनाने का, लेकिन भरता हमारा बन चुका है, बहुत ज़्यादा भरता है तो बनाना तो पड़ेगा ही। आप देख सकते हैं हमने बहुत थोड़े पापड़ अभी बनाए हैं, अभी भरता बहुत ज़्यादा है, अभी हमको सब बनाना है। हमें तो लग रहा है एक दो घंटे हमको पापड़ बनाने में लग जाएँगे। हम दोनों लोग मिलकर बना रहे हैं दोस्तों, ये हमने पॉलीथीन मंगवाई है और उसी के ऊपर हम इकट्ठे आठ आठ दस दस पापड़ बना रहे हैं। बनाने में तो ज़्यादा समय नहीं लग रहा है, लेकिन धूप थोड़ा तेज़ है। और आप भी अगर इस तरह से पापड़ बनाएँगे तो बहुत जल्दी पापड़ आपके बन जाएँगे। नीचे एक पॉलीथीन रख दीजिए और उसके ऊपर से वही लगा लगा के तेल रख दीजिए, उसके ऊपर से बड़ी पन्नी रख के और किसी बर्तन से दबा दीजिए। आप देखिए एक साथ कितने सारे पापड़ बनकर तैयार हो गए हैं और ये जो पन्नी आपके ऊपर वाली है इसको आप उठा लीजिए।
इस तरह से अगर आप बनाएँगे तो बहुत जल्दी आपके पापड़ बनकर तैयार हो जाएँगे। और ये हम छोटी बिटिया को भी आज घर पे काम देकर गए थे तो वो मटर छील रही हैं। अभी दोपहर का खाना नहीं बना है तो मैंने इनसे कहा था मटर छील के रखना, अभी खाना पकाएँगे तो ये अपना काम कर रही हैं। अब हम आ चुके हैं और अपने साफ़ सफाई कर रहे हैं छत की। थोड़ा सा लेबर आज एक आए आए थे, सेटरिंग का सामान लगा था उनका, वो लेने के लिए आए थे। उन्होंने हमारे दो गमले तोड़ दिए हैं। देखिए पेड़ हमारा पूरी तरह से बेकार करके रख दिया है। अब हम इसको दूसरे गमले में लगाएँगे, नहीं तो ये हमारा पेड़ और भी ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। हमारे सारे गमले ख़राब हो चुके हैं दोस्तों। देखिए हमारे पेड़ किस तरह से हैं, बिल्कुल सूख रहे हैं एकदम। अब ये होली के बाद ही हम इनको संभाल पाएँगे, क्योंकि इस टाइम तो इनको संभाल पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि घर की बहुत ज़्यादा साफ़ सफाई करनी है। ऊपर का पूरा पोर्शन गंदा पड़ा है, जीने गंदे हैं, सब थोड़ा थोड़ा हमको अकेले ही करना पड़ता है और हम नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए पेड़ों पे तो बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। और धीरे धीरे होली के बाद ही हम फिर से लेबर डालेंगे और तब हम साथ में मिलकर पूरे घर की साफ़ सफाई करेंगे। अभी तो हमारा सिर्फ झाड़ू ही लग पाएगा ऊपर वाले पोर्शन में, क्योंकि सारे काम बंद हैं। अभी हम प्लास्टर भी नहीं करवा पाएँगे इस टाइम, प्लास्टर भी हमें बाद में करवाना रहेगा। अब त्यौहार आ गया है तो होली ऐसे ही हो जाएगी, उसके बाद हम आगे का काम शुरू करवाएँगे। आज हमारे बालों में मेहंदी भी लगनी थी, आप देखिए हम मेहंदी लगा रहे हैं। हमारे बाल बिल्कुल भी सफ़ेद नहीं है, हम सफ़ेद होने की वजह से बालों में मेहंदी नहीं लगाते हैं। ये हमारे यहाँ पेड़ है मेहंदी का, तो वहीं से हम पत्तियाँ लाते हैं। हमारे घर के पास में ही पेड़ लगा हुआ है मेहंदी का। ये हरी हरी पत्तियाँ आपको दिखाई दे रही होंगी। तो ये हम मिक्सी में डाल के इसको पीसे हैं। आप इसी तरह से मेहंदी ले आइए और पत्ती पीस के, मेहंदी की जो पत्तियाँ होती हैं इनको पीस के अगर आप अपने बालों में लगातार पंद्रह दिनों में लगाते रहेंगे, बराबर इसको लगाएँगे तो इससे आपके बाल अच्छे हो जाएँगे। अगर बाल झड़ रहे हैं या बालों में रूसी है या बालों में खुजली होती है सर में, तो ये सब ठीक होता है। तो देखिए ये हमारे इतने पापड़ बनकर तैयार हो गए हैं। हम थोड़ी देर के लिए लेट गए थे तो बिटिया हमारी सारे पापड़ वापड़ उठा के ले आई हैं, तो हमको दिखा रही हैं कि सारे पापड़ सूख चुके हैं, तो ये इसीलिए झोले में ले आई हैं उठा के छत से। पापड़ हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। अब हम ज़्यादा पापड़ नहीं बनाएँगे, एक दो दिन में ही देखा हमारे पापड़ सारे बनकर तैयार हो गए हैं। बहुत ज़्यादा होगा तो अभी एक दिन और बना लेंगे, क्योंकि एक दिन में ही बहुत सारे पापड़ बनकर तैयार हो जाते हैं। मूड अगर आपका बना है कि आज हमको पापड़ बनाने हैं तो फिर आप चाहें तो एक ही दिन में पूरा काम ख़त्म कर सकते हैं। तो देखिए हमें सिर्फ दो दिन लगे हैं। दो दिन में हमने साबूदाने के पापड़ बनाए हैं, चावल के पापड़ बनाए हैं, आलू की चिप्स भी काट लिए हैं और आलू के जो ये पतले वाले पापड़ होते हैं, ये भी हमने बना लिए हैं, सब कुछ हमने बना लिया है, फ्राई भी कर लिया है, सुबह हमने बनाए हैं, अब शाम को बच्चे खाने जा रहे हैं, हमारी चाय भी बन चुकी है और गर्मा गर्म पापड़ भी हमने बच्चों के लिए निकाल दिए हैं, क्योंकि आयुष्मान जब से पापड़ बन रहे थे, उनको बड़ा मन हो रहा था, वो रोज़ कह रहे थे कब सूखेंगे, कब हम खाएँगे तो आज आयुष्मान को पापड़ भी मिल गए हैं तले हुए। इनको चिप्स और आलू के पापड़ बहुत ज़्यादा पसंद हैं तो उनके लिए हमने चिप्स और आलू के पापड़, साबूदाने के थोड़े पापड़ हमने बनाए थे तो हम सब कुछ थोड़ा थोड़ा सा फ्राई करके देखेंगे, बच्चों को टेस्ट कराएँगे कि बच्चों को खिलाएँगे, बच्चे बताएँगे कैसे पापड़ बने हैं तो बहुत अच्छा लग रहा है। पापड़ आज बन गए हैं, बहुत सारा बोझ सर से हल्का हो गया है, लग रहा है कि बहुत सारा काम हो गया है, क्योंकि होली पे पापड़ बनाना ही बड़ा कठिन लगता है दोस्तों। तो ये पापड़ हमारे बन चुके हैं, अब हमें कोई टेंशन नहीं है। थोड़े पापड़ अभी हमें कल और बनाने हैं, थोड़े पापड़ कल और बना लेंगे और उसके बाद पापड़ से हमको फुर्सत मिल जाएगी और जो घर के कामकाज रह जाएँगे वही करने रहेंगे। साफ़ सफाई हमने जो ऊनी कपड़े थे वो सारे रख दिए हैं और अभी घर की बस मेन सफाई सफाई ही रह गई है, उसको भी ख़त्म कर लेंगे। अभी होली आने में तीन चार दिन हैं, तब तक हमारे सारे काम हो जाएँगे क्योंकि अभी समय है और समय से हमारे पापड़ भी बन गए हैं। अब हमें पापड़ की कोई टेंशन नहीं है। अब देखिए आयुष्मान हमारे चाय पीने जा रहे हैं, हम सब लोग चाय पीने जा रहे हैं। चाय हमारी बनकर तैयार है, पापड़ भी हमारे भुन चुके हैं और ये आज बड़े मज़े से चाय और पापड़ नाश्ते में ले रहे हैं। इनको बड़ा अच्छा लग रहा है, बहुत आनंद आ रहा है क्योंकि ये बहुत दिनों से परेशान थे। हमारे पड़ोस में सबके यहाँ पापड़ बन चुके थे और जब पड़ोसी खाते थे, ये देखते थे तो इनसे रहा नहीं जाता था और ये आकर मुझसे तुरंत कहते थे, मम्मी पापड़ बनाइए। तो आज मैंने बना दिए हैं दोस्तों।